Welcome back. आज हम बनाने जा रहे हैं पिज़्ज़ा, वो भी बिना ईस्ट और बिना चीज़ के। हमने पिज़्ज़ा को white sauce से बनाकर तैयार किया है और कोई नहीं बता सकता कि हमने इसमें चीज़ यूज़ नहीं किया है। काफ़ी लोग हैं जो चीज़ नहीं खाते हैं और काफ़ी लोग हेल्थ कॉन्शियस होते हैं, तो उनके लिए ये रेसिपी परफेक्ट है। तो चलिए इसे हम बनाना शुरू करते हैं। आप देख सकते हैं हमारा जो ये पिज़्ज़ा है वो कितना अच्छा फ्लफ़ी बनकर तैयार हुआ है और ये काफ़ी चीज़ी भी लग रहा है। तो चलिए हम इसे बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए हम लेंगे एक बाउल, उसमें हम डालेंगे वन कप मैदा। हमने मैदा को पहले ही छान दिया था। ड्राई इंग्रेडिएंट्स जैसे मैदा, बेसन, इन सबको छानना बहुत ही ज़रूरी होता है। अब ऐड करेंगे टू टेबलस्पून ऑयल। हमने यहाँ पे कुकिंग ऑयल यूज़ किया है। अब ऐड करेंगे वन टीस्पून बेकिंग सोडा, फिर वन टीस्पून शुगर पाउडर, स्वाद अनुसार नमक भी ऐड कर देंगे। फिर ऐड करेंगे वन थर्ड कप दही। हमने यहाँ पे दही को पहले फ्रिज से बाहर निकाल दिया था। ठंडा दही यूज़ नहीं करना है, रूम टेम्परेचर पे लाके इसे यूज़ करना है। अब इसमें हम ऐड कर रहे हैं थोड़ा थोड़ा करके गुनगुना पानी, ज़्यादा गर्म ना रहे पानी, और इसे एक अच्छा सा डो बना देंगे। हमें ज़्यादा टाइट डो नहीं बनाना है, इसे थोड़ा गीला ही रखना है। और इसके ऊपर हम ऐड करेंगे थोड़ा सा ऑयल, कुकिंग ऑयल ऐड कर देंगे और एक से दो मिनट के लिए हम इसे अपने हाथों से मसलेंगे। अच्छे से दो मिनट तक मसलेंगे ताकि ये एक अच्छे से फूल जाए। हमारा पिज़्ज़ा बेस बनकर तैयार है और आप देख सकते हैं हमारे डो में कितना अच्छा इलास्टिसिटी आया है और ये ज़्यादा टाइट डो नहीं बना है। बस इसके एक अच्छे सा बॉल बना के हम इसे ढक के रख देंगे थर्टी मिनट्स के लिए। अब साइड में हम white sauce बनाकर रेडी कर देते हैं। उसके लिए हम लेंगे एक पैन, उसमें हम ऐड करेंगे दो टेबलस्पून घी और फिर हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा मैदा यानी रिफाइंड फ्लावर। हमें हमारी white sauce ज़्यादा गाढ़ी नहीं करनी है, इसके लिए हम इसमें थोड़ा ही मैदा ऐड करेंगे। अब मैदा को हम घी के अंदर अच्छे से भून लेंगे। इसे हमें अच्छे से चलाते रहना है ताकि जो मैदा हमने ऐड किया है वो नीचे पैन में चिपक कर जल ना जाए। ये सेम रेसिपी है Corn au grantin की भी, वो हम थोड़ा ज़्यादा गाढ़ा रखते हैं, बाकी रेसिपी पूरी सेम है। मैं उसकी लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी, आप देख सकते हो। अब ऐड कर रहे हैं हाफ कप दूध और इसे हम कंटिन्यूस इसी तरीके से चलाते रहेंगे और दूध को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे ताकि कोई भी लम्स ना रह जाए।
हमारा white sauce दो से चार मिनट में ही बनकर तैयार हो जाता है। इसमें हम ऐड करेंगे स्वाद अनुसार नमक और अच्छे से मिक्स कर देंगे ताकि ये सब में बराबर मिक्स हो जाए। धीरे धीरे हमारे जो दूध है, जो हमारा white sauce है, उसमें शाइनी लुक आने लग गया है और धीरे धीरे ये गाढ़ा भी होता जा रहा है। ट्रस्ट मी, कोई बता भी नहीं पाएगा कि हमने pizza के ऊपर चीज़ नहीं बल्कि white sauce ऐड किया है, क्योंकि टेस्ट में ये बिल्कुल चीज़ जैसा ही लगेगा। बस हमारा जो ये white sauce है ये बनकर तैयार हो गया है। क्योंकि ये ठंडा होने के बाद में और गाढ़ा हो जाएगा, इसके लिए अब हम कर देंगे गैस की फ्लेम ऑफ और इसे हम अच्छे से ठंडा होने दे देंगे। ये परफेक्ट कंसिस्टेंसी है हमारी white sauce की। आप देख सकते हैं हमारा जो white sauce की कंसिस्टेंसी है वो इसी तरीके की होनी चाहिए। अब हम टॉपिंग्स तैयार कर देंगे। आप अपनी पसंद की कोई भी वेजिटेबल्स ले सकते हो। मैंने यहाँ पे कुछ बीन्स ली है, दो कप कैबेज लिया है, वन कप कैरेट लिया है और वन कप कैप्सिकम लिया है। अब लेंगे एक पैन, उसमें हम ऐड करेंगे दो टेबलस्पून ऑयल। आप कुकिंग ऑयल या फिर ऑलिव ऑयल कुछ भी यूज़ कर सकते हो। ऑयल अच्छे से गर्म हो जाए फिर इसमें ऐड करेंगे थोड़ी सी राई, थोड़ा सा जीरा, कैरेट। कैरेट हम पहले इसलिए डाल रहे हैं क्योंकि वो थोड़ी हार्ड होती है, इसके लिए हम पहले कैरेट को अच्छे से ऑयल में भून लेंगे। इसे हम अच्छे से दो मिनट के लिए रोस्ट कर देंगे ताकि जो कैरेट है वो कच्ची ना रह जाए। ये अच्छे से रोस्ट हो जाए तो हम इसमें डालेंगे दो कप कैबेज और इसे भी हम अच्छे से रोस्ट कर देंगे कैरेट के साथ। हम सारी सब्जियों को जैसे जैसे ऐड करेंगे वैसे हम उन्हें दो दो मिनट के लिए रोस्ट करते रहेंगे ताकि हमारी सब्जी कहीं से भी कच्ची ना रहे और अच्छे से रोस्ट हो जाए ऑयल में। अब हम ऐड करेंगे कैप्सिकम, फिर बीन्स और मैंने यहाँ पे एक प्याज भी ऐड किया है और इन सबको भी हम दो मिनट के लिए रोस्ट कर देंगे। हमने इसे अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे हमारे मसाले। इसके लिए मैं डाल रही हूँ लाल मिर्च पाउडर। अगर आप तीखा खाना पसंद करते तो ज़्यादा ऐड कीजिए। थोड़ी सी हल्दी, थोड़ा सा गरम मसाला और स्वाद अनुसार नमक भी ऐड कर देंगे। फिर हम इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे ताकि जो हमारे मसाले हैं वो सारे सब्जियों में बराबर मिक्स हो जाए। हमारी टॉपिंग्स तैयार हो गई है। अब देखेंगे हमारा जो pizza का जो डो है हमने बना के रखा था अच्छे से फ्लफ़ी हो गया है और हमारी white sauce भी अच्छे से गाढ़ी हो गई है। ये परफेक्ट कंसिस्टेंसी है। अब जहाँ हमें pizza बेलना है वहाँ हम थोड़ा सा मैदा या आटा डस्ट कर देंगे। पहले इसे हम हाथों से ही फ्लैट करेंगे और जो हमारा डो नीचे चिपक रहा है तो हम इस पर और थोड़ा आटा या मैदा डस्ट कर देंगे और इसे हम अच्छे से रोल कर देंगे। ज़्यादा पतला रोल नहीं करना है वरना हमारा pizza जो है वो पतला बनकर रेडी होगा।
बस इसी तरीके से हम इसे रोल कर देंगे कॉर्नर से और हमने हमारा पिज़्ज़ा अच्छे से रोल कर दिया है। हम पैन में बेक करने वाले हैं, इसके लिए इसको हमने ग्रीस कर दिया है ऑयल से। फिर इस पर रख देंगे हमारी पिज़्ज़ा रोटी, बराबर से सेट कर देंगे इसे। फिर इसे साइड से हम इसे इस तरीके से रोल कर देंगे। आप देख सकते हैं इस तरीके से प्रेस करना है हमें कॉर्नर्स, ताकि हमारा पिज़्ज़ा जो है साइड से अच्छे से फ्लफ़ी बनकर रेडी हो, अच्छे से फूले वो। इस तरीके का हम डिज़ाइन कर देंगे और एक फोक से हम इस पर ऐसे निशान कर देंगे ताकि वो बीच में से फूले ना। हमने इस पर अच्छे से फोक से निशान कर दिया है। अब हम लेंगे थोड़ी सी टॉपिंग्स और इसमें हम ऐड करेंगे सॉस या केचप भी ऐड कर सकते हैं ताकि इसमें एक अच्छा सा मीठा टेस्ट आए। फिर से हम अच्छे से कर देंगे मिक्स ताकि जो सॉस या केचप जो हमने ऐड किया है वो सारे टॉपिंग्स में मिक्स हो जाए। हमारी टॉपिंग्स भी तैयार है। ये हमारा पिज़्ज़ा बेस, इसे मैंने पाँच मिनट के लिए ढक के रख दिया था। अब इस पर मैं अप्लाई कर रही हूँ केचप। इसे बराबर से अप्लाई करने के बाद हम ऐड करेंगे हमारा white sauce. आप देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी कितनी बढ़िया हुई है। बस इस पर हम ऐड कर देंगे। जो हमने केचप लगाया था उस पर हम इसे अच्छे से अप्लाई कर देंगे हमारे white sauce को। ध्यान रहे इसे हम कॉर्नर्स पे अप्लाई नहीं करेंगे। फिर ऐड करेंगे हमारा टॉपिंग्स जिसमें हमने केचप डाला था। इसे भी हम अच्छे से ऊपर डाल देंगे। अगर आपको टॉपिंग्स कम पसंद है तो आप कम ही ऐड कीजिए और अगर आपको ज़्यादा टॉपिंग्स पसंद है तो आप ज़्यादा ऐड कर दीजिए। फिर से हम इसके ऊपर ऐड करेंगे हमारी white sauce. बेक होने के बाद में ये बिल्कुल ऐसा लगेगा जैसे कि हमने इसके ऊपर चीज़ अप्लाई किया है। इसी तरीके से हम हमारे पिज़्ज़ा का जो मसाला है उस पर अच्छे से white sauce अप्लाई कर देंगे। और इसके ऊपर आप कोई भी वेजिटेबल ऐड कर सकते हो। मैंने यहाँ पे ग्रीन कैप्सिकम यूज़ किया है। आप टमाटो या रेड कैप्सिकम भी यूज़ कर सकते हो। इस पर आप ओरिगैनोज़ या चिली फ्लेक्स, पिज़्ज़ा सीजनिंग जो भी अवेलेबल हो वो आप स्प्रिंकल कर दीजिए। फिर से हम रख देंगे लो फ्लेम पर पंद्रह मिनट के लिए। इसे हम अच्छे से ढक कर रख देंगे। और फिफ्टीन मिनट्स के बाद हमारा पिज़्ज़ा बहुत अच्छे से बेक हो गया है। ये white sauce चीज़ वाली फीलिंग दे रहा है, लेकिन जब आप इसे टेस्ट करोगे चीज़ से भी बहुत अच्छा टेस्ट लगेगा। इसे हम नीचे से चेक कर लेते हैं और ये परफेक्टली ब्राउन हो गया है। Give this recipe a try. और आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कीजिए। अगर आप पहली बार मेरे चैनल पे आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। हम मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए हैप्पी एंड safe cooking.